नमस्कार, livelagatar देख रहे हैं आप और स्वास्थ्य महकमे की तमाम बड़ी खबरों के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं। इन खबरों पर अपडेट्स देने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी Saurav Shukla मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं क्या है आज स्वास्थ्य महकमे से जुड़ी बड़ी खबरें।
बिल्कुल देखिए, हम अपने तमाम सारे दर्शकों तक ये अपडेट पहुंचाना चाहते हैं कि लोगों के लिए और राज्यवासियों के लिए एक राहत भरी खबर है कि जो झारखंड में कोविड वैक्सीनेशन की जो रफ्तार थी, जो धीमी गति से हो गई थी, वैक्सीन का जो शॉर्टेज लगातार हो रहा था, अब राहत मिलने वाली है क्योंकि केंद्र सरकार के द्वारा झारखंड को पाँच लाख बीस हज़ार डोज कोवैक्सीन और कोविशील्ड दोनों ही मिलाकर के ये आवंटित किए गए हैं और झारखंड के चौबीसों जिले में वैक्सीन भेजने की तैयारी राज्य सरकार के द्वारा स्वास्थ्य विभाग के द्वारा की जा रही है। एक, इसमें एक और जानकारी हम देना चाहेंगे कि जो कोविशील्ड का जिक्र हम जो कर रहे हैं, इसमें चार लाख इक्यावन हज़ार नौ सौ सत्तर डोज ये कोविशील्ड के डोज होंगे, साथ ही साथ अड़सठ हज़ार चार सौ डोज ये कोवैक्सीन के डोज है जो झारखंड के चौबीसों जिलों को आवंटित किया गया है। इसके साथ एक और अपडेट है कि स्वास्थ्य विभाग केंद्र के द्वारा जो है वो सात अगस्त से दो सितंबर के बीच जो वैक्सीन का शिड्यूल है वो जारी किया गया है और इस शिड्यूल के तहत 27 लाख से भी अधिक डोज झारखंड को आने वाले दिनों में मिलेगा। इसमें कोविशील्ड और कोवैक्सीन दोनों ही डोज शामिल है। राज्य में जो वैक्सीनेशन की गति है इसमें और जोर हो, जो संभावित तीसरे लहर का लगातार जिक्र हो रहा है, तो तीसरे लहर से रोकथाम के लिए, लोगों के बचाव के लिए वैक्सीनेशन ही एकमात्र उपाय है। ऐसे में जब ये डोज झारखंड में पहुंचेंगे तो वैक्सीनेशन की गति और तेज होगी और अधिक से अधिक लोग जो राज्य के लोग हैं वो वैक्सीनेट हो पाएंगे। शिवेंद्र, और दूसरी अपडेट हम एक और देना चाहेंगे कि जो रिम्स में संचालित दवाई दोस्त की जो दुकान है, जहां पर जेनरिक औषधि लोगों को मिलती है और सस्ती दर पर लोगों तक ये जेनरिक दवाइयाँ पहुंचती है, रिम्स प्रबंधन ने एक नोटिस जारी करते हुए दवाई दोस्त को अगले एक माह के अंदर खाली करने का आदेश दे दिया है। हालांकि रिम्स प्रबंधन का ये साफ तौर पर कहना है कि दवाई दोस्त के जगह पर किसी दूसरे कंपनी को ओपन टेंडर के माध्यम से दुकान के संचालन की जिम्मेवारी दी जाएगी। अब देखना होगा कि कब तक इस नई व्यवस्था के तहत लोगों को दवाएं उपलब्ध होंगे। हालांकि दवाई दोस्त के रिम्स परिसर में होने से जो दूर दराज के क्षेत्र और खास करके जो गरीब तबके के लोग हैं, जो रिम्स में अपना बेहतर उपचार और इलाज के लिए पहुंचते थे, उन्हें सस्ते दर पर दवाइयां मिलती थी, उनके जेब पर कम असर पड़ता था। और इस आदेश के बाद जब हमने कुछ मरीजों से बातचीत करने की कोशिश की तो उनका भी साफ तौर पर कहना था कि यह दुकान उनके लिए वरदान है, काफ़ी कम कीमतों पर उन्हें दवा मिल पाती है।
तो ये थी आज की प्रमुख खबरें स्वास्थ्य विभाग से जुड़ी हुई। इन खबरों पर अगर आप अधिक जानकारी चाहते हैं तो lagatar डॉट इन पर इन खबरों को पढ़ सकते हैं। उन खबरों का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में आपके लिए उपलब्ध करा रहे हैं और जुड़े रहिए livelagatar के साथ। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।